नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपके चैनल गणित एंड GS में। दोस्तों कक्षा छः की गणित लगा रहे हैं, प्रश्नावली संख्या पाँच दशमलव चार। कह रहा नीचे दी गई आकृति में घड़ी की सुइयों के बीच के कोण का माप ज्ञात कीजिए। दोस्तों घड़ी में कितने होते हैं, ये कितनी संख्याएं लिखी होती हैं, एक से लेके बारह। देख सकते हैं आप घड़ी में एक से बारह है, एक से बारह, एक से बारह। दोस्तों आप जानते हैं घड़ी जो होती है उसमें हर एक घंटे पे दोस्तों, हर एक एक घंटे में डिवाइड है दोस्तों घड़ी। यहाँ बारह बज रहे हैं, यहाँ तीन बज रहा है, यहाँ छः है, यहाँ नौ है। दोस्तों ये सभी नब्बे डिग्री है ना, सभी नब्बे डिग्री है। और बारह और तीन के बीच में दोस्तों बचते हैं एक और दो, है ना। तीन और छः के बीच में चार और पाँच, छः और नौ के बीच में सात और आठ, ठीक है दोस्तों। नौ और बारह के बीच में दस और ग्यारह। यानी दोस्तों ये जो नब्बे डिग्री है हमारा, ये जो नब्बे डिग्री है दोस्तों, वो इस तरीके से हमारा तीन भागों में बट गया है। बारह से तीन बजे में दोस्तों इसी प्रकार से हर एक में तीन तीन भाग में नब्बे डिग्री बट गया है। देख रहे हैं आप, तीन तीन भाग में अगर नब्बे डिग्री बट जाएगा दोस्तों, इस प्रकार से है हमारा। अगर हम तीन छह को यहाँ से उठाते हैं, यहाँ चार है और यहाँ पांच है, ये दोस्तों पूरा नब्बे डिग्री था, तो ये कितना होगा, बराबर बराबर हर एक घंटा बराबर होता है ना दोस्तों। अगर चाहे दो से तीन बजे तो वही बात हुई है, तीन से चार बजे तो भी एक घंटा है, चार से पांच बजे तो भी एक घंटा है। तो ये नब्बे डिग्री आपका तीन भाग में बट गया है दोस्तों। कितना हो जाएगा, तीस डिग्री। हर एक दोस्तों कितने हो जाएंगे, तीस तीस डिग्री, तीस तीस डिग्री, तीस तीस डिग्री, ठीक है दोस्तों। और आप ऐसे भी दे सकते हैं, ये तीस तीस डिग्री दोस्तों कुल कितने कुल कितने घंटे होंगे दोस्तों, अगर एक चक्कर लगाई घड़ी की सुई तो बारह घंटे होंगे, हर एक घंटा एक एक, बारह तीन सत्तर, तीन सौ साठ डिग्री। दोस्तों आप जानते हैं, दोस्तों आप जानते हैं ये ये कितना है, नब्बे नब्बे चार, ये तीन सौ साठ डिग्री। एक चक्कर दोस्तों जो होता है एक सौ अस्सी इधर, एक सौ अस्सी इधर, ऐसे भी देख सकते हैं आप, तीन सौ साठ डिग्री है ना। तो हर एक तीस तीस डिग्री के हैं। अब देखते हैं क्या पूछ रहा है। कह रहा है सुइयों के बीच के कोण बताना हमें, अगर प्रातः नौ बज रहे हैं, एक सुई हमारी नौ पे है, एक बारह पे है, है ना दोस्तों। कितना है, ये तो ऐसे ही दिख रहा है, खैर ये तो ऐसे ही दिख रहा है नब्बे डिग्री है। ये वाला बताइए दोस्तों, एक सुई एक पे है और एक बारह पे है, तो ये कितना होगा दोस्तों। आप जानते हैं ये पूरा नब्बे होता है और ये सारे तीस तीस में डिवाइड है, तीस डिग्री, ये तीस डिग्री और ये तीस डिग्री, ऐसे करके के सारे तीस डिग्री मिला के तीन सौ साठ बना देते हैं एक चक्कर में। तो इसका होता है दोस्तों, अगर एक बज रहा है इसका हो जाएगा नब्बे डिग्री, इसका हो जाएगा तीस डिग्री। अगर छह बज रहा है दोस्तों तो देख रहे हैं आप, दो समकोण आ रहे हैं, एक सौ अस्सी डिग्री। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगले प्रश्न में कह रहा है, अगले प्रश्न में कह रहा है दोस्तों, ये देखिए कह रहा है खोज कीजिए दी गई आकृति में चांदा तीस डिग्री का कोण दर्शा रहा है। मान लेते हैं दोस्तों ये चांदा है हमारा, ये तीस डिग्री दिखा रहा है, है ना। कह रहा है इसी आकृति को एक आवर्धन शीशे द्वारा देखिए, क्या यह कोण बड़ा हो जाता है? दोस्तों आप देखते हैं इस प्रकार का एक इस प्रकार का एक ग्लास आता है जिसे कहते हैं लेंस कहते हैं दोस्तों, मतलब वो मैग्नीफाइंग ग्लास कहा जाता है दोस्तों अंग्रेजी में, मैग्नीफाइंग ग्लास, आवर्धन शीशा। आप दोस्तों इसे इसे चिंगारी लगा के धूप की मदद से यूं करके फोकस करा सकते हैं और उससे चिंगारी भी उठ जाती है, आग भी लग जाती है। उससे देखेंगे तो चीज़ें दोस्तों ये दिखाई, ये बड़ा बड़ा दिखाई देता है, ये ये बड़ा बड़ा दिखाई देगा। दोस्तों मैं आपसे ये पूछ रहा हूँ, मान लीजिए एक कोई छोटी घड़ी है और एक कोई बड़ी घड़ी है, ठीक है दोस्तों, तो क्या ये अलग अलग दिखाएंगे? दोस्तों क्या ये समय अलग अलग दिखाएंगे? सभी घंटे तो बराबर ही होंगे, ये नब्बे डिग्री और ये नब्बे डिग्री और या ये बड़ा वाला नब्बे डिग्री, सब तो नब्बे डिग्री ही है ना। मैग्नीफाइंग ग्लास क्या करेगा हमारा, बस इसी को छोटे वाले को ऐसा करके दिखा देगा, बड़ा करके थोड़ा दिखा देगा, और इससे ज्यादा कुछ नहीं करेगा मैग्नीफाइंग ग्लास। तो उससे हमारा कोण नहीं बदलता दोस्तों, उससे हमारा कोण जो है वो तीस डिग्री ही रहेगा। कोण का माप बड़ा हो जाता है क्या? नहीं होता। कोण दोस्तों वही रहता है, वो आकृति बड़ी दिखती है हमें, आकृति या शब्द ये बड़े दिखते हैं मैग्नीफाइंग ग्लास से। कोण वगैरह दोस्तों अलग नहीं हो जाएगा, कोण वही का वही रहेगा, आकृति छोटी बड़ी हो सकती है। धन्यवाद।